विधायक ममता देवी को 5 साल की सजा सुनाई गई। इसके साथ ही विधानसभा की उनकी सदस्यता जाना भी तय हो गया है। गोला गोलीकांड में अदालत ने उन्हें यह सजा सुनाई। मामला साल 2016 का है। Ramgarh में उपचुनाव की स्थिति बन रही है। ऐसे में कांग्रेस विधायक दल के नेता Alamgir alam ने यह स्पष्ट कर दिया कि गठबंधन के तहत Ramgarh की सीट कांग्रेस की थी और आगे भी कांग्रेस की ही रहेगी। उन्होंने कहा कि इससे पहले झारखंड में पिछले दिनों 4 उपचुनाव हुए और चारों में महागठबंधन की जीत हुई है। इस बार भी इतिहास दोहराया जाएगा। Alamgir alam ने कहा कि उम्मीदवार कौन होगा इसका फैसला राष्ट्रीय नेतृत्व करेगा। कांग्रेस विधायक दल के नेता Alamgir alam से एक्सक्लूसिव बातचीत की जी मीडिया के झारखंड रेसिडेंट एडिटर मनीष मेहता ने।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं कांग्रेस विधायक दल के नेता और झारखंड सरकार में मंत्री Alamgir alam जी। हम सीधे उन्हीं से बात करते हैं। आलम साहब, क्योंकि हजारीबाग कोर्ट के फैसले के बाद अब ये तस्वीर तो साफ
इन्हें देखिए, घर से ही सोप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाख कमाती हैं। आप भी सोप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो? इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
हो चुकी है कि झारखंड में अब एक बार फिर एक उपचुनाव की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। Ramgarh उपचुनाव की अगर हम बात करें, Congress Party कितनी तैयार नजर आ रही है? और मेरा सीधा सवाल आपसे ये है कि क्या, क्योंकि कांग्रेस के ही विधायक थे, तो क्या यहाँ पर गठबंधन की तरफ से कांग्रेस का ही उम्मीदवार होंगे?
देखिए, कल न्यायालय में जो राय आया है हमारे विधायक ममता देवी का पक्ष में नहीं आया और उसको सजा सुनाया गया और नियम के तहत जो है उसका जो है सदस्यता जाने के कगार में है। लेकिन लास्ट ऑफ ये है कि जैसे आज उनका पति का जो अखबार में बयान आया कि न्यायालय पर हमें आस्था है, लेकिन न्यायालय ही जो नियम है न्यायपालिका कि एक कोर्ट से नहीं तो दूसरे कोर्ट भी आप जा सकते हैं, उसको लेकर हाई कोर्ट में जाएंगे। आगे क्या होगा नहीं होगा ये तो कहना बड़ी मुश्किल है, लेकिन अगर उपचुनाव अगर वहाँ होता है तो गठबंधन के तहत वो सीट कांग्रेस की थी और आगे भी रहेगा। और Congress By Election जब भी हुआ कांग्रेस की जीत हुई, गठबंधन की जीत हुई, और ऐसा होता है तो फिर हम लोग का गठबंधन की जीत होगी।
जो विपक्षी कैंप है वहां से खबर ये आ रही है कि इस बार बीजेपी एजेएसयू में गठबंधन होने की स्थिति बन रही है और Ramgarh में उपचुनाव अगर की स्थिति बनती है तो ऐसी सूरत में बीजेपी एजेएसयू के लिए ये सीट छोड़ देगी।
देखिए, वो तो उनका घर की बात है, वो उनके लिए छोड़ेंगे या बीजेपी लड़ेंगे कि आईसू लड़ेंगे, उनकी बात है, उससे हमको कोई मतलब नहीं है। लेकिन हमको कॉन्फिडेंस है कि गठबंधन में विगत दिनों में चार-चार उपचुनाव हुआ और जनता ने हमें आशीर्वाद दिया है और आने वाले समय में गठबंधन के तहत वो Congress की सीट है, Congress के उम्मीदवार होंगे और हम उसको जिता कर लाएंगे।
उम्मीदवार कौन होगा सर? क्या ममता देवी?
ये, ये तो आला कमान तय करेंगे, ये आला कमान तय करेंगे।
चलिए, कांग्रेस विधायक दल के नेता साफ कह रहे हैं कि अगर चुनाव की स्थिति बनती है तो ऐसी सूरत में Congress की दावेदारी वहां पर ज्यादा मजबूत है और पूरी कोशिश होगी कि महागठबंधन के तहत ही Ramgarh सीट पर भी जो है Congress चुनाव लड़े। कैमरा पर्सन राहुल दीक्षित के साथ मनीष मेहता, जी मीडिया, रांची।
भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ने के दृष्टिकोण से कभी संगठन नहीं बनाती है। ये हम लोगों का लगातार प्रक्रिया है और बूथ स्तर से लेके पंचायत स्तर से जिला तक संगठन का विस्तार हमेशा लगातार चलता है। और अभी वर्तमान में जो कल कोर्ट का निर्णय आया है उसके बाद Ramgarh में उपचुनाव होना निश्चित हुआ है और पार्टी तय करेगी। पार्टी के हमारे प्रदेश अध्यक्ष, केंद्रीय नेतृत्व निर्णय लेंगे किस तरह से आगे चुनाव की ओर जाना है। और आने वाले समय में जब भी चुनाव होगा, चाहे उपचुनाव हो चाहे आम चुनाव हो, भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता और नेता तैयार हैं। और जिस तरह से वर्तमान सरकार ने झूठ का पुलिंदा लोगों के बीच में रखने का काम किया, लोगों को गुमराह करने का काम कर रहे हैं, आने वाला समय जनता जवाब देने के लिए तैयार है।
जिस प्रकार से आज राज्य के जो हालात है और अब केवल जिस प्रकार से नौजवान खुद को ठगा महसूस कर रहा है, किसान परेशान है, राज्य की विधि व्यवस्था का स्थिति से पूरे राज्य की जनता त्राहिमाम है और ऐसे में जो झारखंड के हमारे आदिवासी मूलवासी भाई थे उनको भी इस सरकार ने गुमराह करने का काम किया। तो निश्चित रूप से ऐसे परिस्थितियों में जब राज्य के अंदर चुनाव होता है तो राज्य की जनता उनको निश्चित रूप से सबक सिखाने का काम करेगी। और वर्तमान सरकार अपने करने के कारण राज्य की जनता के विश्वास खो चुकी है।
अब बीजेपी क्या कह रही है, बीजेपी का ख्याली पुलाव पकाना तो उनका हमेशा से इनका ये रहा है कि ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं। वो जीत रहे थे दुमका भी, वो जीत रहे थे बेरमो भी, वो जीत रहे थे मांडर भी, सभी चुनाव तो वो जीत ही रहे थे और Ramgarh भी जीतेंगे। और तो समय आएगा तब, अभी समय नहीं है। अभी तो कल ही आ, हमारी वहाँ की विधायिका ममता देवी जी को सज़ा हुई है और अब आगे माननीय विधानसभा अध्यक्ष उनकी सदस्यता समाप्त तो होनी ही है, तो पाँच दो साल से ज़्यादा की सज़ा पर, और चुनाव आयोग फिर तो तिथि निर्धारित करेगा।
इन्हें देखिए, घर से ही सोप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाख कमाती हैं। आप भी सोप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो? इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।